Hi everyone, welcome back to a new video. और ये वीडियो है सिंगापुर जॉब वैकेंसीज़ के लिए, उन कैंडिडेट्स के लिए जो सिंगापुर में काम करना चाहते हैं। लेकिन एक बात बता दूं कि इसमें भी एडवांस है और सिंगापुर ज़्यादातर एडवांस में ही काम यहाँ पर होता है। वैसे एक चीज़ बताऊं, कुछ ही ऐसे एजेंट्स हैं जो विदाउट एडवांस काम करते हैं, लेकिन उनको आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए होगा। या तो आपको एडवांस पे करना होता है या फिर आपको अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स डॉक्यूमेंट्स देने होते हैं। ठीक है, कौन सी एजेंसी है, इसके लिए आपको क्या करना है मैं पिछली वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो पूरी नहीं देखी है तो पूरी जाकर देख लो। ठीक है, जो नए व्यूअर्स हैं उनको बता दूं कि चैनल की मेंबरशिप है, चैनल की मेंबरशिप आप लोग ज्वाइन कर सकते हो। जो भी प्राइम बेनिफिट है आपको उस हिसाब से उसके मिलेंगे, आपको लिखा है हर मेंबरशिप में। ठीक है, और वो आप देख सकते हो। ठीक है, सिंगापुर जॉब वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर वैकेंसीज हैं आप लोगों के लिए 10। ठीक है, रिक्वायरमेंट भी काफ़ी लार्ज नंबर में, तो बता देता हूँ। जनरल हेल्पर चाहिए 40, सैलरी जो है वो है 1200 US dollar. Salary मैं एक बता रहा हूँ यूएस डॉलर, वैसे सिंगापुर में सिंगापुर डॉलर चलता है। ठीक है, तो यहाँ पर यूएस डॉलर में मेंशन है। ठीक है, ऐसा नहीं कि मैं अपनी तरफ से बोल रहा हूँ, ये यूएस डॉलर में मेंशन है, आप इसको जो है मिरर करके देख सकते हो। ठीक, तो जो मेरे पास रिक्वायरमेंट आई है मैं वही बता रहा हूँ आप लोगों को। जनरल हेल्पर 40 चाहिए, 1200 यूएस डॉलर इनकी सैलरी है। रिगर चाहिए 13, सैलरी है 1600 यूएस डॉलर। नेक्स्ट है पेंटर, नंबर ऑफ वैकेंसीज है 25 और सैलरी है 1800 यूएस डॉलर। नेक्स्ट है pipe fitter, number of vacancies है 15, सैलरी है 1800 यूएस डॉलर। नेक्स्ट है कारपेंटर, नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 18 और सैलरी है 1700 यूएस डॉलर। नेक्स्ट है pipe fabricator, number of vacancies हैं 20 और सैलरी है 1700 यूएस डॉलर। पाइप फैब्रिकेटर चाहिए 20, सैलरी है 1700 यूएस डॉलर। कारपेंटर चाहिए 18, जिनकी सैलरी रहेगी 1700 यूएस डॉलर। इसके बाद है स्कैफोल्डर, नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं 15 और सैलरी रहेगी 1500 यूएस डॉलर। इलेक्ट्रीशियन चाहिए जिनकी सैलरी है 1900 यूएस डॉलर और ये चाहिए 10 electrician. All type of mason, number of vacancies हैं 15 और सैलरी है 1800 यूएस डॉलर। नेक्स्ट है AC technician, number of vacancies हैं 25 और सैलरी है 1900 US dollar. Term and conditions की बात करें तो एज लिमिट इसमें है 19 से लेकर 45 साल तक के लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। फैसिलिटी है फूड, एकोमोडेशन दोनों ही आपको कंपनी की तरफ से प्रोवाइड किया जाएगा। एप्लीकेशन should no, application नहीं एप्लीकेंट होना चाहिए वैसे यहाँ पे, पर यहाँ पे एप्लीकेशन लिखा है इन्होंने।
Applicant should know basic English, आपको बेसिक इंग्लिश आनी चाहिए, ठीक है। वैसे तो आप किसी भी फॉरेन कंट्री में जा रहे हो, अगर आप जाना भी चाहते हो, कोई भी हो, आपको बेसिक इंग्लिश आनी ही चाहिए, कम से कम समझ में तो ज़रूर आनी चाहिए, क्योंकि आप अपने देश में तो चलो चल जाता है काम, लेकिन बाहर की कंट्री में जहाँ पर आप दूसरे लोगों के साथ रह रहे हो, अगर आपको आप ये सोचो कि आपको अगर अपनी कंट्री का कोई ना मिला, या पाकिस्तानी ना मिला कोई, या बांग्लादेशी ना मिला, या जो भी हिंदी लैंग्वेज बोलता हो या आपकी लैंग्वेज बोलता हो वो ना मिला, तो आपको कौन सी लैंग्वेज में बात करना होगा? वो इंग्लिश में करना होगा ना। तो इंग्लिश आपको इतनी ही तो आनी ही चाहिए, ठीक है। बाकी जो इसका पैकेज है वो काफ़ी कम रहेगा, आप इसमें भी ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो इसके लिए भी अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए तो वो आप मुझसे पूछ सकते हो। वैसे तो सिंगापुर में जो है पेमेंट आफ्टर वीज़ा नहीं होती है, ज़्यादातर एडवांस लेते हैं लोग। तो ये जो मुझे काम मिला है इसमें एडवांस नहीं है, ठीक है, आफ्टर वीज़ा पे करना है। लेकिन कंडीशन ये रहेगी आपको एक तो कंफर्म जाना है, दूसरा मुझे मिनिमम 5 कैंडिडेट्स चाहिए, ठीक है, इसमें मिनिमम 5 कैंडिडेट्स। वैसे मेरा जो क्राइटेरिया रहता है आपको सच सच बता देता हूँ इस वीडियो में, मेरा क्राइटेरिया रहता है एक तो जो चैनल के मेंबर्स हैं उनको भेजूँ, उनको पहले प्रीफर करता हूँ। दूसरा जो लोग काफ़ी लंबे टाइम से हैं उनको प्रेफर करता हूँ, ठीक है। और कोशिश करता हूँ एक या दो ही फाइल मैं कहीं लगाऊँ, उससे ज़्यादा मैं रिस्क नहीं लेना चाहता हूँ। सही बात तो ये है, क्योंकि ज़्यादातर मैंने ये देखा है एजेंट्स काम नहीं कर पाते हैं आगे जो भी एजेंट्स होते हैं। तो यहाँ पर लेकिन 5 की कंडीशन है तो 5 फुलफिल करनी पड़ेगी, और वैसे भी आफ्टर वीज़ा है तो कोई रिस्क यहाँ पर नहीं रहता है। तो आप लोग अगर अप्लाई करना चाहते हो, जो भी इंटरेस्टेड हैं वो मुझे बता देना। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.